इस Video के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं कि DreamFolks की वेबसाइट के ऊपर अगर आपको लाउंजेस का एक्सेस चाहिए होता है तो ऑनलाइन QR Code कैसे आप जनरेट कर सकते हैं। जी हाँ, तो QR Code जनरेट करने में फ़ायदा ये होता है कि एक तो आपको लाइन के अंदर लगना नहीं पड़ता है। सेकंड थिंग ये कई बार ये होता है कि आ, हमारे मतलब ब्रदर का, फादर का, किसी का भी कार्ड वगैरह हो सकता है, तो वो लोग ये चेक करते हैं कि आपका कार्ड जो है एटलीस्ट एक बोर्डिंग पास के साथ में आपका मैच होना चाहिए। तो आज के इस Video के अंदर हम लोग जानेंगे कि इस वेबसाइट के थ्रू आप कैसे QR Code जनरेट कर सकते हैं, प्लस कितने QR Code जनरेट कर सकते हैं, कितने लोग उसके ऊपर अलाउ रहते हैं, जितनी भी टर्म्स और कंडीशंस होती है वो सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी आपको इस Video के अंदर। तो गाइस सबसे पहले आपको DreamFolks की वेबसाइट के ऊपर आना है, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए कोई भी साइनअप करने की जरूरत नहीं है। अगर आप फर्स्ट टाइम भी एक्सेस कर रहे हैं तो सिंपली आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करके एक ओटीपी डाल के आपको वेरीफाई कराना है। जैसे गाइस आप यहाँ पे वेरीफाई कराएंगे कुछ इस टाइप की स्क्रीन आपको जो है यहाँ पे दिखाई देगी। तो सबसे पहले जैसे आपको यहाँ पे रेलवे लाउंजेस दिख रहा है, डोमेस्टिक लाउंजेस दिख रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना कार्ड को जो है ऐड करवाना पड़ेगा। तो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको ऐड कार्ड बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप मल्टीपल कार्ड्स वगैरह ऐड करवा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे सिंपली आपको नेम ऑफ the card डालना है, कार्ड नंबर डालना है और उसका जो एक्सपायरेशन डेट वगैरह, सीवी डिटेल्स वगैरह, ये चीज़ें आपको डाल करके दो रुपये आपका यहाँ पे डिडक्शन होगा, जिसके थ्रू आपका कार्ड यहाँ पे सिंपली तरीके से वेरीफाई होगा। अगर गाइस कार्ड डिटेल डालने के बाद में अगर ये आपको पेमेंट गेटवे के ऊपर रीडायरेक्ट कर देता है और सिंपली ओटीपी डाल के अगर आपका दो रुपये का डिडक्शन हो जाता है तो सिंपली तरीके से आपका कार्ड जो है ऑथोराइज हो जाता है और यहाँ पे वेब एक्सेस के अंदर आपका कार्ड जो है ऐड हो जाएगा। लेकिन गाइस अगर आपको इस टाइप की वार्निंग दिखती है, your card is not supported for the digital access on this app, इसका मतलब there is a maximum chances कि आपके कार्ड के ऊपर लाउंज के एक्सेस वगैरह अवेलेबल नहीं है, या फिर हो सकता है आपके लाउंज के एक्सेस तो अवेलेबल है लेकिन आपका कार्ड इस वेबसाइट के ऊपर काम नहीं कर रहा है, तो उस केस में आपको सिंपली जो है स्वाइप कराना पड़ेगा, उसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं रह जाता। लेकिन गाइस अगर आपका कार्ड यहाँ पे ऐड हो जाता है तो आप स्क्रीन के सामने दे सकते हैं, यहाँ पे आप मल्टीपल कार्ड ऐड करा सकते हैं और जैसे आप यहाँ पे कार्ड सेलेक्ट करेंगे तो उसके ऊपर जो भी बेनिफिट्स होंगे वो आपको दिखाई देंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैंने यहाँ पे एक्सिस बैंक का कार्ड जो है ऐड करा रखा है, तो यहाँ पे मुझे साफ दिखा रहा है कि आपको चार विजिट जो है पर ईयर यहाँ पे अलाउड है, वो भी डोमेस्टिक लाउंजेस के अंदर। ऐसे गाइस अगर मैं यहाँ पे आईसीआईसीआई बटन के ऊपर क्लिक करूंगा, जो कि मेरा कार्ड यहाँ पे ऐड है, तो मुझे यहाँ पे रेलवेज के डोमेस्टिक दोनों दिखा रहा है और कितनी लिमिट्स है, कितनी लिमिट आपके पास बची हुई है, ये चीजें भी आपको सिंपली तरीके से यहाँ पे दिखा देता है। अब गाइस मान लीजिए मुझे सिंपली तरीके से जो है डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस का मेरे को यहाँ पे एक्सेस वगैरह चाहिए, तो सिंपली यहाँ पे मैं ब्राउज बटन के ऊपर क्लिक करूंगा। उसके बाद में गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे बेसिकली आपकी एयरपोर्ट की लिस्ट आ जाएगी सारे के सारे एयरपोर्ट्स की, जहां पे भी ये कार्ड जो है आपका, जहां पे आप एक्सेस वगैरह कर सकते हो या जहां पे भी ये अवेलेबल है। तो गाइस एग्जांपल के लिए मान लीजिए मैं दिल्ली एयरपोर्ट के लाउंजेस वगैरह बुक करना चाहता हूं, प्लस आपके कार्ड के ऊपर जो भी एयरपोर्ट्स के लाउंजेस का एक्सेस अवेलेबल होगा वो यहाँ पे आपको लिस्ट वगैरह भी जो सिंपली तरीके से दिखाई देती है। तो मान लीजिए मुझे टर्मिनल थ्री का जो है लाउंजेस का एक्सेस चाहिए, तो यहाँ पे मैं सिंपली एक्सेस now button के ऊपर क्लिक करूंगा।
तो गाइस जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद में ये आपको ये सिंपली बता देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक जो है कॉम्प्लीमेंट्री आपको विजिट मिल रही है और उसके ऊपर कोई भी यहाँ पे चार्जेस नहीं लग रहा है। लेकिन यहाँ पे आप अपने गेस्ट को भी यहाँ पे ऐड ऑन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा इसके ऊपर आपका चार्जेस लग जाएगा। फॉर एन एग्जाम्पल जैसे मैं एक गेस्ट को ऐड कर देता हूँ और गेट प्राइस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हो उसके ऊपर ऑटोमेटिकली मेरे यहाँ पे चार्जेस बेसिकली आ चुके हैं। तो गाइस एक कार्ड जो है एक पर्सन के ऊपर ही यहाँ पे एप्लीकेबल होता है। तो गाइस आपको अब कुछ नहीं करना, यहाँ पे सिंपली आपको I agree button के ऊपर क्लिक करना है, प्लस यहाँ से आपको दो रुपए का सिंपली तरीके से आपका डिडक्शन वगैरह होगा। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा कार्ड से यहाँ पे पेमेंट कट चुका है और गाइस ये सिंपली तरीके से इसने QR Code यहाँ पे जनरेट कर दिया है। अब गाइस ये जो QR Code होगा उसका सिंपली आप प्रिंट आउट वगैरह ले सकते हैं या अपने मोबाइल के अंदर भी एज ए स्नैपशॉट रख सकते हैं और इसको सिंपली तरीके से आपको जो है उनके जो लाउंजेस के जो स्टाफ होंगे उनको दिखाना पड़ेगा और सिंपली तरीके से आपकी एंट्री हो जाएगी। मतलब कोई भी कार्ड को स्वाइप वगैरह करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ में गाइस इसकी वैलिडिटी होती है 48 आवर्स, यानी जब भी आप यहाँ पे जनरेट करते हैं QR Code को उसके 48 आवर्स तक आपका ये जो एंट्री है होता है वो बेसिकली यहाँ पे एप्लीकेबल होता है। मतलब उसके बाद में ये जो QR Code है अगर आप यूज़ में नहीं लेंगे सो सिंपली तरीके से ये एक्सपायर हो जाएगा। साथ में गाइस let suppose किसी रीजन की वजह से अगर आप इस QR Code को यहाँ पे कैंसिल भी करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी यहाँ पे अवेलेबल होता है। आपको सिंपली यहाँ पे जो होम स्क्रीन के ऊपर आना है, जैसे आप डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इस एक्सेस कोड को बेसिकली सिंपली तरीके से कैंसिल वगैरह भी कर सकते हैं। इसके साथ में गाइस यहाँ पे आप मल्टीपल जो है QR Code यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा एक कार्ड के ऊपर एक ही QR Code basically allow होता है। मतलब जितनी आपकी लॉन्च एक्सेस की बेसिकली लिमिट्स वगैरह होगी उसी के अकॉर्डिंग ये बेसिकली इशू करेगा। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट से कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.